सो यहाँ आपके पास एक इक्वेशन गिवन है जिसको आपको क्या करना है फैक्टराइजेशन करनी है, ठीक है? आपको फैक्टराइजेशन करने का वैल्यू पता होनी चाहिए कि आपको मिडिल टर्म को ब्रेक करना है, ठीक है? This is a middle term जिसे आपको ब्रेक करना है। अच्छा अब ब्रेक करने के रूल क्या होते हैं कि जब आप इसको मतलब कोई भी नंबर को तो दो कोई नंबर को मल्टीप्लाई करो तो आपके पास क्या आना चाहिए? ट्वेंटी आना चाहिए। और जब आप उनको प्लस माइनस करो तो आपके पास क्या आना चाहिए? एट आना चाहिए। दोबारा बता रही हूँ, कोई भी दो नंबर एक्स और y को अगर आप जब मल्टीप्लाई करो तो आपके पास आना चाहिए ट्वेंटी और उसी x, y को जब आप प्लस करो या माइनस करो तो आपके पास क्या आना चाहिए? एट। ठीक है, ये आपके रूल्स हैं। अब आपको क्या करना है, इसको ब्रेक करना है। अगर मैं टेन में से टू निकालूं तो मेरे पास क्या बच रहा है? एट। तो हमारे पास, और टेन को टू से मल्टीप्लाई करूं तो मेरे पास हो जाएगा ट्वेंटी। तो ten and two are the factors. अब हम क्या करेंगे इसमें, x square plus ten x minus two x minus twenty. अब हम लेंगे कॉमन, यहाँ पे कॉमन क्या आ सकता है, सिर्फ एक्स कॉमन आएगा तो मैंने एक्स ले लिया, यहाँ पे एक्स अंदर आया, अब यहाँ टेन का टेन पूरा का पूरा आएगा, यहाँ इन दोनों में टू कॉमन आ सकता है, ठीक है, तो मैंने लिया एक्स टू टू टेन से ट्वेंटी, तो आपके पास आ गया माइनस माइनस प्लस टेन। अब आप क्या करोगे, एक्स माइनस टू करोगे और एक्स प्लस टेन करोगे, तो अब हम देखेंगे ऊपर हमारे पास एक्स प्लस टेन और एक्स माइनस टू हमारे पास ऑप्शन ए में है, तो option A is the correct answer.